नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel राजस्थान बेरोजगार छात्रसंघ में। दोस्तों, काफ़ी स्टूडेंट्स के मैसेजेस आ रहे थे कि सर कल जो Jamia Urdu Aligarh का जो केस की सुनवाई थी पंद्रह एक सौ ग्यारह सिविल रिट पिटीशन, उसका क्या हुआ। तो मैं बता दूं यहाँ पर ANM-GNM भर्ती-2018 के जो जामिया के कैंडिडेट्स थे उनकी जयपुर High Court में यहाँ पर सुनवाई होनी थी। सिविल रिट पिटीशन संख्या पंद्रह एक सौ ग्यारह स्लैश दो हज़ार अठारह सरिता कुमारी डॉटर ऑफ श्री विजय सिंह बनाम राजस्थान सरकार की। जी हाँ दोस्तों, कोर्ट नंबर सात में इसकी सुनवाई होनी थी उन्नीस नवंबर दो हज़ार बीस को। लेकिन दोस्तों मैं बता दूं सुनवाई में कुछ ज़्यादा कुछ यहाँ पर खास नहीं हुआ और यहाँ पर तीन सप्ताह आगे की यहाँ पर डेट दी गई है। तो दोस्तों अब मैं बता दूं इस जो केस की सुनवाई है वो दिसंबर महीने में होगी, यानी कि तीस तीन सप्ताह का मतलब है कि इक्कीस दिन, इक्कीस दिन बाद में ही इसकी यहाँ पर सुनवाई होनी है। कल दोस्तों फैसले की उम्मीद यहाँ पर थी, लेकिन फैसला यहाँ पर नहीं हो सका। और मैं बता दूं यहाँ पर जो एक आठ मार्च दो हज़ार अट्ठारह का जो एक यहाँ पर आदेश निकाला हुआ है उसके हिसाब से यहाँ पर जो Jamia Urdu Aligarh का जो कैंडिडेट्स हैं उनके पक्ष में यहाँ पर फैसला होगा। लेकिन दोस्तों दो, थोड़ा सा फैसला डिले हो सकता है, यहाँ पर देरी फैसले में यहाँ पर संभव है, क्योंकि इक्कीस दिन का यहाँ पर टाइम पीरियड दिया गया है, तीन सप्ताह का, यानी कि अब दिसंबर के मिड में इसकी सुनवाई होगी। लेकिन मैं बता दूँ आप ज़रा भी यहाँ पर पैनिक ना हो, आपके पक्ष में यहाँ पर फैसला होगा। तो दोस्तों ये था Jamia Urdu Aligarh का जो कैंडिडेट्स हैं उनका जो क्या हुआ। काफ़ी स्टूडेंट्स के कमेंट्स आ रहे थे, चाहे वो यूट्यूब पे बता दूं, फेसबुक या पर्सनल मोबाइल पे। तो दोस्तों Jamia Urdu Aligarh के मामले में कल यहाँ पर हियरिंग थी जयपुर High Court High Court की जयपुर बेंच में, कोर्ट नंबर सात में सुनवाई थी। सुबह सुबह यहाँ पर सुनवाई हुई, लेकिन जो फैसले की उम्मीद थी यहाँ पर काफ़ी स्टूडेंट्स को वो फैसला यहाँ पर नहीं हो सका और आगे की यहाँ पर डेट दी गई है। तीन सप्ताह बाद की यहाँ पर सुनवाई है, यानी कि दिसंबर के मिड में इसकी सुनवाई होगी, यानी कि इक्कीस दिन बाद में अब इसकी सुनवाई होगी। फैसला थोड़ा सा ज़रूर डिले हो सकता है, लेकिन दोस्तों आपके पक्ष में आएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दें, शेयर करें, कमेंट करें और आपकी अपनी यूट्यूब चैनल राजस्थान बेरोजगार छात्रसंघ को सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।